Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश हेल्थ डिपार्टमेंट में फार्मेसी ऑफिसर की वैकेंसी के बारे में और क्या क्या आपके लिए अपकमिंग अपॉर्चुनिटीज़ हो सकती हैं हिमाचल में, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो जैसे कि आपको पता होगा कि पहले इस पोस्ट का नाम Pharmacist Allopathy था, लेकिन अब चेंज होके फार्मेसी ऑफिसर हो चुका है। इस टाइम पे अगर हम करंट वैकेंसी की बात करें तो 1290 का टोटल ये कैडरे है, जिसमें कि 241 वैकेंसी इस टाइम पे फार्मेसी ऑफिसर के डिपार्टमेंट में आपको देखने को मिलेंगी। और आगे की अगर रेगुलर पोस्ट की हम बात करें तो अभी तक कोई वैकेंसी अप्रूव नहीं हो पाई है। जब भी कोई वैकेंसी अप्रूव होगी तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, जहां से हमें आइडिया हो जाता है कि टेस्ट के माध्यम से हमें कौन सी रिक्रूटमेंट देखने को मिलेगी, बैच वाइज हमें कौन सी रिक्रूटमेंट देखने को मिल सकती है। अगर हम अपकमिंग अपॉर्चुनिटीज़ की बात करें हिमाचल में, तो आपको पता होगा कि ऑलरेडी 24 वैकेंसी जो कि नेशनल हेल्थ मिशन के तहत आउटसोर्स बेसिस पे फिल करवाई जा रही हैं, जिसमें कि चार डिस्ट्रिक्ट के लिए ऑलरेडी इंटरव्यू हो चुके हैं। लेकिन उसके बावजूद आपको एक और अपॉर्चुनिटी देखने को मिलने वाली है, ये आप देख सकते हो Pharmacist की। यहाँ पे आपको 64 वैकेंसी देखने को मिलेगी और ये भी नेशनल हेल्थ मिशन के लिए होगी, आउटसोर्स बेसिस पे ये भी वैकेंसी होगी और HPSC DC के माध्यम से रिक्रूटमेंट देखने को मिलेगी। और इसमें क्या है कि ये जो है वो urban health and wellness centre के लिए वैकेंसी होगी, तो इसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद आपको ये अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी। तो मैंने आपको बता दिया कि रेगुलर पोस्ट अभी एक भी अप्रूव नहीं हुई है और ये जो आउटसोर्स वैकेंसी है 24 अभी अंडर प्रोसेस है, 64 आपको और देखने को मिलेगी। तो यही फ़िलहाल के लिए अपकमिंग अपॉर्चुनिटीज़ हिमाचल में आपको देखने को मिलेगी अगर आप फार्मेसी ऑफिसर की वैकेंसी का वेट कर रहे हो। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।